दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपसे HDFC Indian Oil credit card के बारे में कंप्लीट बात करूंगा, जिसे दोस्तों हम यहां पे फ्यूल Credit Card भी बोलते हैं। अब देखिए, फ्यूल Credit Card बोलने का एक रीजन भी है, क्योंकि अगर आप इस कार्ड को लेते हैं और आप इस कार्ड का यूज करके डे टू डे लाइफ में अपने लिए पेट्रोल पंप में जाके फ्यूल डलवाते हैं पूरे एक साल, तो दोस्तों यहाँ पे आप 50 लीटर तक की सेविंग कर सकते हैं एनुअली। तो यहाँ पे ये कार्ड आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होना है फ्यूल के सेक्टर में, ग्रॉसरी के सेक्टर में, शॉपिंग के सेक्टर में। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो में हम कंप्लीट इस कार्ड के बारे में बात करेंगे कि अगर आप इस कार्ड को लेते हैं तो कौन-कौन से फीचर्स आपको देखने को मिलता है, क्या बेनिफिट्स रहने वाला है, क्या-क्या हिडन चार्जेज आपको देखने को मिलता है और कंप्लीट अप्लाई करना भी मैं आपको सिखाऊंगा। और सबसे अच्छी बात यह दोस्तों कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक प्रोवाइड किया है जहां पे आप HDFC Indian Oil credit card को आराम से अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले वीडियो को आप कहीं पे स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। और चलते हैं सीधा कंप्यूटर के स्क्रीन पे और लाइव आपको समझाते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पे आप नए हैं, पहली बार आए तो मेक श्योर इसी प्रकार के नए और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट को देखने के लिए मेरे चैनल को नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों आ चुके हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा दूं कि मैं आ चुका हूं HDFC Bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे जो भी मैं आपसे बात करूंगा कंप्लीट यहाँ पे जानकारी आपको देने वाला हूं। और यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे हम इसे फ्यूल Credit Card भी बोलते हैं और इसका जो पूरा नाम है HDFC Indian Oil credit card भी हम इसे बोलते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कार्ड का लुक और डिजाइन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे इंडियन ऑयल का लोगो आपको देखने को मिलता है, बगल में आपको HDFC Bank का लोगो देखने को मिलता है। वीजा प्लेटिनम की तरफ से इस कार्ड को लॉन्च किया गया है और यहाँ पे आपको वाईफाई की टेक्नोलॉजी के साथ इस कार्ड को लॉन्च किया गया है। कार्ड यहाँ पे दोस्तों आपको रुपए के साथ भी आता है, यहाँ पे रुपए का Credit Card भी आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ देखने को मिलता है earn up to 50 litre of free fuel annually. यानी दोस्तों आप इस कार्ड का यूज करके अपने डे टू डे लाइफ में फ्यूल डलवाते हैं तो यहाँ पे 50 लीटर आप एनुअली सेविंग कर सकते हैं। और भी बहुत सारे बेनिफिट है, चलिए हम एक एक करके इस कार्ड के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को सबसे पहले मिल जाता है, यहाँ पे आप देखेंगे, चलिए मैं यहाँ पे जूमिंग कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे every day spend will now earn up to 50 litre of free fuel annually, जहां पे आप इंडियन ऑयल HDFC Bank का Credit Card को आप यूज करते हैं। और दूसरी बात यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर किया गया है, जहां पे आपका जो कार्ड का मेंबर एग्रीमेंट है, यहाँ पे इसके टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे आपको क्लिक here पे क्लिक करके आप उसके बारे में जान सकते हैं। फिलहाल आपको कोई टेंशन नहीं लेना है, मैं आपको ए टू जेड बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस कार्ड के सबसे पहले यहाँ पे हम फीचर्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला फीचर्स दोस्तों आपको देखने को मिलता है रिवॉर्ड टाइप आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे फ्यूल पॉइंट एज ए आपको रिवॉर्ड पॉइंट देखने को मिलता है। हम आगे कंप्लीट इसके बारे में बात करेंगे। अगेन दोस्तों हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे की फीचर्स आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने बात कर ली है कि अगर आप इस कार्ड का यूज़ करते हैं तो पूरे एक साल में 50 लीटर आप फ्यूल को सेव कर सकते हैं, यानी पाँच हज़ार रुपये आप आराम से सेव कर सकते हैं। वही दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप पाँच परसेंट अर्न कर सकते हैं एज ए फ्यूल पॉइंट। अगर आप किसी भी इंडियन ऑयल के आउटलेट में जाके अगर पेट्रोल आप डलवाते हैं तो फर्स्ट सिक्स मंथ दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे ढाई सौ फ्यूल पॉइंट आपको देखने को मिलता है। उसके बाद आपको नेक्स्ट सिक्स मंथ यहाँ पे डेढ़ सौ फ्यूल आपको देखने को मिलता है, फ्यूल पॉइंट आपको देखने को मिलता है। फ्यूल पॉइंट क्या है मैं आपको आगे समझाऊंगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे पाँच परसेंट अर्न कर सकते हैं अगर आप कोई भी खर्चे करते हैं, जैसे कि ग्रॉसरी के सेक्टर में या किसी भी प्रकार का आप यहाँ पे बिल पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे पाँच परसेंट आप सेविंग कर सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे आप एक फ्यूल पॉइंट आप एवरी वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के स्पेंड करते हैं कोई भी परचेजिंग में तो वहाँ पे एक फ्यूल पॉइंट आपको देखने को मिलता है। अगेन हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे एडिशनल फीचर्स में दोस्तों आप देखेंगे आपको यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री इंडियन ऑयल का एक्स्ट्रा रिवॉर्ड प्रोग्राम देखने को मिलता है। ये भी आपके लिए बेनिफिट होगा, आगे चल के मैं आपको समझाऊंगा। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे जीरो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी आपको देखने को मिलता है। इन केस अगर आपका कार्ड खो जाता है तो उस टाइम आपके कार्ड के थ्रू अगर कोई भी फ्रॉड होता है तो सारा जिम्मा कंपनी लेगी और आपको वहां पे कोई भी टेंशन नहीं लेना है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको इंटरेस्ट फ्री पीरियड के बारे में बात करूं तो 50 दिन तक का आपको इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। जिस डेट में आप परचेजिंग करते हैं उसके बाद से 50 दिन तक आपको यहाँ पे इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे वन परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको देखने को मिलता है। किसी भी पेट्रोल पंप में आप जाते हैं तो वहाँ पे एक परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको देखने को मिलता है। लेकिन मिनिमम आपको जो अमाउंट का पेट्रोल डलवाना है चार सौ रुपया आपको मिनिमम है और मैक्सिमम यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे मैक्सिमम जो कैशबैक आपको मिलेगा ढाई सौ रुपये पर स्टेटमेंट यहाँ पे साइकिल, यानी महीने का यहाँ पे साइकिल चलता है तो एक महीने में ढाई सौ रुपया पर स्टेटमेंट साइकिल आपको यहाँ पे अर्न करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। साथ ही दोस्तों अब बात करते हैं कि रिन्यूअल ऑफर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर आप इस कार्ड का यूज़ करके पूरे एक साल में पचास हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो जो आपका फर्स्ट ईयर का जो भी मेंबरशिप का फीस है वो आपको माफ़ कर दिया जाएगा, एक रुपया भी आपसे नहीं लिया जाएगा। अगेन यहाँ पे दोस्तों आपको स्मार्ट ईएमआई का भी ऑप्शन मिलता है, यानी अगर आपने कोई बड़े अमाउंट का प्रोडक्ट खरीद लिया है तो इंडियन ऑयल Credit Card का आप यूज करके यहाँ पे ईएमआई में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। आजकल सारे कार्ड में आपको कॉन्टैक्टलेस की फैसिलिटी मिल जाती है, तो इस कार्ड के अंदर भी आपको वो सारे फैसिलिटी देखने को मिलता है।
अगेन दोस्तों यहाँ पे reward point slash cashback redemption and validity के बारे में बात करेंगे कि अगर आप इस कार्ड का यूज करके रिवॉर्ड पॉइंट को अर्न करते हैं तो उसका क्या वैलिडिटी रहने वाला है और कैसे आप रिडीम्पशन कर पाएंगे। यहाँ पे फ्यूल पॉइंट का एक्यूरल आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने बात कर ली है कि पाँच परसेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है अगर किसी भी इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप में जाके आप फ्यूल को डलवाते हैं, ग्रॉसरी खरीदते हैं या फिर बिल पेमेंट करते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपको पाँच परसेंट का फ्यूल पॉइंट का बेनिफिट मिल जाता है। यहाँ पे किसी भी इंडियन ऑयल के रिटेल आउटलेट में भी आप स्पेंड करते हैं, साथ ही आप फ्यूल ट्रांजेक्शन करते हैं किसी भी आउटलेट में, तो एक फ्यूल पॉइंट आपको देखने को मिलता है एवरी वन फिफ्टी रुपीज़ आप स्पेंड करते हैं। अगेन दोस्तों हम यहाँ पे फ्यूल पॉइंट रिडीम्पशन के बारे में बात करेंगे। अगर आपने यहाँ पे अर्न कर लिया है तो कैसे आप उसको रिडीम कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप किसी भी पेट्रोल पंप में जाएंगे इंडियन ऑयल का, तो वहाँ पे आपको इंडियन ऑयल का एक्स्ट्रा रिवॉर्ड प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा, एज ए कॉम्प्लीमेंट्री आपको इस कार्ड के साथ देखने को मिलता है। तो सिंपली आप उनके लिए पार्टिसिपेट यहाँ पे करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपने लिए कन्वर्ट करना होगा, जो भी आपका फ्यूल पॉइंट होगा उसको आप यहाँ पे एक्स आर पी में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे एक फ्यूल पॉइंट दोस्तों आपको छियानवे पैसा देखने को मिलता है। सबसे ज्यादा आपको यही तरीके से रिडीम करने का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और भी तरीका है, जैसे कि जो भी आपको रिडीम करना है फ्यूल पॉइंट को आप नेट बैंकिंग से भी रिडीम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक फ्यूल पॉइंट का आपको 20 पैसा ही देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे आपको 96 पैसा देखने को मिलता है। अगेन यहाँ पे यही चीज को समझाया गया है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और फ्यूल पॉइंट की वैलिडिटी के बारे में बात करते हैं। तो एक फ्यूल पॉइंट का जो भी वैलिडिटी है आपको यहाँ पे दो साल तक रहने वाला है, दो साल तक एक्सपायर नहीं होगा। वही दोस्तों यहाँ पे redemption of reward point to cashback and travel category will be capped at fifty thousand point per month per customer, यानी एक महीने में पचास हजार पॉइंट आप यहाँ पे मैक्सिमम रखा गया है। Accrual of reward point on grocery spend में आप देखेंगे एक हज़ार पॉइंट पर मंथ यहाँ पे इनका जो लिमिट है वो सेट किया गया है। ऐसे कई सारे आपको यहाँ पे लिमिट सेट किए गए हैं, उस चीज़ को आपको मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। अब दोस्तों सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे कि अगर आपको HDFC का इंडियन ऑयल Credit Card को अप्लाई करना है तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि उसके लिए कौन-कौन सी Eligibility क्राइटेरिया है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स का यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। तो आइए हम समझते हैं। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे, चलिए मैं आपको जूम इन करके दिखा दूं। तो यहाँ पे Eligibility के बारे में दोस्तों हम बात करेंगे तो सबसे पहला यहाँ पे फॉर सैलरीड इंडियन नेशनल के बारे में हम बात करते हैं, यानी एक बंदा है जो जॉब करता है तो कैसे इस कार्ड को ले सकता है। तो उसका जो उम्र है 21 साल से ऊपर और 60 साल से नीचे होना चाहिए। उसका जो नेट मंथली इनकम है दस हज़ार से ऊपर होना चाहिए, तब जाके आप कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। वही दोस्तों एक बिजनेस पर्सन के बारे में बात करें या एक सेल्फ एम्प्लॉयड के बारे में बात करें तो 21 साल से पैंसठ साल के बीच उम्र होना चाहिए और उसके पास एनुअल इनकम जो है 6 लाख से ऊपर होना चाहिए।
जो कि उसको आईटीआर करना होगा, तब जाके वो कार्ड को अप्लाई कर सकता है। वही दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करें तो आपके पास यहाँ पे जनरल डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, जैसे कि आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड एकदम नेसेसरी है। एक बैंक अकाउंट आपका किसी भी बैंक में होना चाहिए। साथ ही दोस्तों अगर आप जॉब करते हैं तो आपके पास पे स्लिप्स होना चाहिए या बैंक का स्टेटमेंट होना चाहिए, और अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपके पास आईटीआर का फाइल होना चाहिए, तब जाके आप इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होते हैं और ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अगेन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे हम कुछ फीस एंड चार्जेस के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए जानना यहाँ पे नेसेसरी है। तो चलिए मैं जूम इन कर लेता हूँ सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे ये जो कार्ड है ये आपको ज्वाइनिंग एंड रिन्यूअल मेंबरशिप का फीस है, आपको पाँच सौ रुपया पे करना होगा। जी हाँ दोस्तों, ये जो कार्ड है Indian Oil HDFC bank credit card है और इसके अंदर आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं और कोई भी कार्ड के अंदर आपको जो बेनिफिट मिलता है तो वो कार्ड आपको फ्री देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक टर्म एंड कंडीशन को समझना होगा। जैसे कि दोस्तों अगर आप लास्ट सिक्स मंथ से कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं इस कार्ड का यूज करके, तो आपको एक नोटिफिकेशन सेंड किया जाएगा आपके ईमेल एड्रेस पे, आपके फ़ोन नंबर पे, आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पे। और अगर आप उसका रिप्लाई नहीं करते हैं, यानी आप लास्ट सिक्स मंथ में कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं, तो जो आपका कार्ड है इनएक्टिव कर दिया जाएगा। अगेन आप फर्दर आगे आप इस कार्ड को नहीं यूज कर पाएंगे। अगेन यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे एक परसेंट का फी ऑन रेंटल आपको ट्रांजेक्शन देखने को मिलता है। फ्रॉम सेकेंड रेंटल ट्रांजेक्शन आपको एवरी कैलेंडर मंथ में आपको देखने को मिलता है। एक परसेंट आपका यहाँ पे लगने वाला है। वही दोस्तों एक percent markup to be applicable on the international DCC transaction भी आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा कोई भी चार्जेस नहीं है। यहाँ पे आपको कंप्लीट चार्जेज एंड फी के बारे में मैंने समझा दिया है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप इस कार्ड से सहमत है, सारे टर्म एंड कंडीशन को आपने समझ लिया है और आप इस कार्ड को ऑनलाइन घर बैठे अप्लाई करना चाहते हैं अपने मोबाइल फोन का यूज करके, तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पे मैंने अप्लाई करने का लिंक दिया है। सिंपली आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पे। यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको सबसे पहला आइडेंटिफाई करना है अपने आप को, उसके बाद कंफर्म आपको अपने डिटेल भरने हैं, आपको कार्ड चूज करना है। यहाँ पे मैंने Indian Oil HDFC bank credit card के बारे में बात की है, आपको कार्ड को चूज करना है। उसके बाद सबमिट एंड रिसीव पे आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहला दोस्तों आपको तीन स्टेप कंप्लीट करना होगा। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आप डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे जो आपके पैन कार्ड में अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पे सिंपली गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप सबमिट करेंगे। उसके बाद आपको अगला स्टेप में जाना है, आपको अपना डिटेल फिल करना है, जैसे कि आपका पर्सनल डिटेल हो गया, क्वालिफिकेशन डिटेल हो गया। उसके बाद सिंपली आप थर्ड स्टेप में आएंगे, आपको कार्ड को चूज करना है, वहां पे इंडियन ऑयल कार्ड को चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आपको एक छोटा सा केवाईसी कंप्लीट करना होगा। उसके बाद केवाईसी करने के बाद आपको बैंक डिटेल को वेरीफाई करना होगा।
उसके बाद सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक करते हैं आपको अप्रूवल मिल जाता है, आपके मोबाइल नंबर पे, रजिस्टर मोबाइल नंबर पे मैसेज आता है कितना आपको लिमिट मिला है, कितना का आपको अप्रूवल मिला है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इस कार्ड को आसानी से घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। और मैंने इस कार्ड के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दी है, अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आएगा तो नीचे आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसी प्रकार के नए और इंटरेस्टिंग कंटेंट को देखने के लिए नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों आप मेरे से कोई भी क्वेरीज है, कोई भी पर्सनल क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको मेरे इंस्टाग्राम का आईडी दिख रहा होगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप मेरे को जाके फॉलो कर लीजिएगा। और मेरे से कोई भी बात करना चाहते हैं, कोई भी पर्सनल क्वेरीज को पूछना चाहते हैं, आप मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।